नमस्कार साथियों, NewsClick में हम आपका स्वागत करते हैं। इलेक्टोरल बॉन्ड यानी चुनावी बॉन्ड एक तरह का ऐसा दस्तावेज जिस पर पैसा तो लिखा होता है, लेकिन यह नहीं लिखा होता है कि उसे कौन खरीद रहा है और वो किस राजनीतिक दल को जा रहा है, यानी कि चुनावी चंदा किस राजनीतिक दल को जा रहा है। लेकिन इसमें भी एक पेंच है जो आपको आगे पता चलेगा। इस मुद्दे पर पिछले पांच दिनों से कोमोडोर लोकेश बत्रा के आरटीआई द्वारा मिली जानकारियों के जखीरों पर वरिष्ठ पत्रकार नितिन सेठी रिपोर्ट लिख रहे हैं, जिस रिपोर्टों ने पूरे राजनीतिक दल में एक तरह का हड़कंप मचा दिया है। उसी पर बातचीत करने के लिए हमारे साथ हैं नितिन सेठी। तो आपकी जो पहली रिपोर्ट है उसकी शुरुआत इससे होती है कि 2017 के बजट में इलेक्टोरल बॉन्ड प्रस्तुत करने के चार दिन पहले से ये किसी टैक्स अधिकारी को पता चलता है कि इसमें कुछ गड़बड़ियां हैं, और उसके बाद से आप पूरी बताते हैं कि आरबीआई के कड़े रुख के बावजूद भी सरकार इसको मान्यता देती है। इसको आप संक्षिप्त में बताएंगे।
सरकार ने मन बना लिया था कि इलेक्टोरल बॉन्ड बनाने हैं। चुपचाप ऊपर के स्तर में सरकार में ये काम हो रहा था 2017 के बजट से पहले। अचानक एक दिन आ, किसी अफसर को समझ आया कि अगर ये बॉन्ड बनने हैं तो Reserve Bank of India Act जो होता है इसको बदलना पड़ेगा, उसके बिना नहीं हो सकता। सरकार ने इससे पहले नहीं सोचा था ये, तो उसने एक मैसेज भेजा, अपना ईमेल भेजा कि ये अब दो लाइन का चेंज कराना चाहिए हमको, इसके बिना नहीं होगा। तो सरकार को लगा कि अब आरबीआई से एक बार बात तो करनी पड़ेगी कि उन्हीं के बारे में जो एक्ट है उसको बदलना है। तो शनिवार के दिन में जबकि सरकार बंद होती है, सोमवार को बजट आना था, शनिवार को सरकार ने आरबीआई को एक तीन लाइन का ईमेल लिख के भेज दिया। बाकी सब भी नहीं बताया कि क्या होने वाला है, बहुत सारे बदलाव आने वाले थे। सिर्फ ये बोला कि आपके एक्ट में हम ये दो लाइन बदल रहे हैं और आपको इसके बारे में क्या लगता है। अब उम्मीद मेरे ख्याल से ऐसी थी कि सैटरडे है, सोमवार तक बजट हो जाएगा, बात निकल जाएगी आगे। लेकिन आरबीआई इतना घबराया कि संडे, सैटरडे संडे के दौरान उसने पूरा मंथन करके एक पूरी बड़ी चिट्ठी वापस भेजी सरकार को, जो सोमवार सरकार को मिली, और उसमें तीन कारण बोले जिस कारण से उन्होंने कहा कि ये एकदम नहीं होना चाहिए। एक, उन्होंने बोला कि ये इससे काला धन पॉलिटिक्स में आने का रास्ता खुल रहा है। दूसरा, उन्होंने बोला कि आप कहते हैं कि ये पारदर्शिता लाएगा, ये एकदम उल्टा करेगा। तीसरा, उन्होंने बोला कि आप जब बॉन्ड बनाते हैं, जिनको हम बॉन्ड कहते हैं, ये बॉन्ड एक तरीके से करेंसी है या पैसा ही है, नोट ही है, तो आप किसी और को हक देने वाले हैं नोट बनाने का, जबकि नोट बनाने का काम सिर्फ हमारा है। इससे देश की पूरी अर्थव्यवस्था पे फर्क पड़ सकता है, इसलिए ये एकदम नहीं करना चाहिए। सरकार ने वो चिट्ठी देखी और बोला कि इन लोगों को समझ नहीं आया है, वैसे भी बहुत देर हो गई, हमने फाइनेंस बिल पहले ही तैयार कर दिया, अब तो परसों हम जाने वाले हैं बजट में, और बोला कि बाद में बात करेंगे। और सरकार ने अगले अड़तालीस घंटे के अंदर इलेक्टोरल बॉन्ड्स जिंदा कर दिए।
लेकिन इसके बाद चुनाव आयोग जैसी संस्था भी इस पर कड़ी आपत्ति दर्ज करती है और दर्ज करने के बाद सरकार उनकी आपत्तियों को अनसुना करती है और संसद में झूठ भी बोलती है, जो आप दूसरी रिपोर्ट में जाहिर करते हैं। ये सारी बातें क्या हैं?
ये भी अपने में एक अजीब बात है कि सरकार ने इलेक्शन कमीशन से कभी पूछा ही नहीं, जबकि ये इलेक्शन कमीशन का काम है कि क्या रिफॉर्म्स होने चाहिए, कैसे पारदर्शिता आनी चाहिए, कैसे फंडिंग होनी चाहिए पॉलिटिक्स की, पर उससे कभी बात नहीं हुई। खैर आखिरकार इलेक्शन कमीशन हम जैसे सबको पता चला, उनको भी पता चला ये बन गया, उन्होंने उस पर अध्ययन किया और एक लंबी सारी चिट्ठी लिखी मई 2017 में, और करीबन करीबन वही बोला जो आरबीआई ने बोला था, लेकिन और भी कड़े शब्दों में बोला। उन्होंने कहा कि आप मनी लॉन्ड्रिंग करने वाले हैं, शेल कंपनियों को खोल दिया है, जो खाली कंपनी, जो फर्जी कंपनी है, जो सिर्फ पैसा फेंकने के लिए बनती है, वो
थोड़ा इसको स्पष्ट कर देंगे कैसे, किस तरीके से।
हाँ, तो ये ऐसी कंपनियां हैं जो कोई काम नहीं करती हैं, लेकिन उनके थ्रू पीछे से काला धन आता है और चुपचाप सफ़ेद होके वो धंधे में उतर जाता है। तो उन्होंने कहा आप इन कंपनियों से लेके पैसा आप पॉलिटिक्स में डालने वाले हैं इसके इस जरिए से। तीसरा उन्होंने बोला कि आपने बाहर की जो कंपनियां हैं उनके लिए भी रास्ता खोल दिया है हमारी इंडियन पॉलिटिक्स को खराब बदलने के लिए, उनका इन्फ्लुएंस हमारे अंदर आ जाएगा, जो कि बहुत गलत बात है। कोई भी, अभी हमने सुना था यूके में ये स्कैंडल हुआ, यूएस में, कि बाहर का पैसा फनल होता है इलेक्शंस को बदलने के लिए। तो और चौथा उन्होंने बोला वही बात जो आरबीआई ने बोली थी कि आप पारदर्शिता की बात कर रहे हैं, ये तो एकदम उल्टा है, किसी को नहीं पता चलेगा सरकार के सिवा कि किसने किसको पैसा दिया। तो ये चार पांच बातें बोल के उन्होंने भी बोला कि एकदम मत करिए। सरकार ने वो चिट्ठी आने के बाद ऐसे अपने को समझा बनाया जैसे हमें तो चिट्ठी मिली नहीं, और स्कीम बनानी शुरू कर दी इलेक्टोरल बॉन्ड चलाने की। अलग एक मंत्रालय है जिसको लॉ एंड जस्टिस मिनिस्ट्री कहते हैं, उन्होंने चिट्ठियां लिख के बार बार फाइनेंस मिनिस्ट्री को बोला, वित्त मंत्रालय को बोला कि इस पे जवाब तो दीजिए। वित्त मंत्रालय ने उसको भी अनदेखा कर दिया, अपना काम करते रहे। स्कीम चल पड़ी, स्कीम बना दी अचानक, क्योंकि अगेन कोमोडोर लोकेश बत्रा के पास कुछ कागज़ आ गए थे जिनको जिनसे उनको भनक थी कि इलेक्शन कमीशन ने ये बोला है। तो एक पार्लियामेंटेरियन ने पार्लियामेंट में सवाल पूछा सरकार से कि क्या इलेक्शन कमीशन ने आपको ऐसा कुछ लिखा है और कहा है, क्या आपत्ति जताई है? तो मंत्री साहब ने खड़े होके पार्लियामेंट में बोल दिया ऐसा कुछ हुआ ही नहीं। लोकेश बत्रा साहब अच्छे मतलब पब्लिक स्पिरिटेड आदमी है, उन्होंने फिर वो चिट्ठी बाहर निकाली, देखा कि इलेक्शन कमीशन तो लिखा है। तो हक साहब जो एमपी थे जिन्होंने सवाल उठाया था, उन्होंने प्रिविलेज का मोशन बोला कि हमें सदन में झूठ बोला गया है, मंत्री के खिलाफ एक्शन लेना चाहिए। तो मंत्री ने फिर घुमाया एक बार उसको, दूसरा झूठ एक नया बनाया पिछले झूठ को छुपाने के लिए कि चिट्ठी आई थी वो किसी और महकमे में थी, हमारे पास नहीं थी। बत्रा साहब फिर कूदे, उन्होंने बोला अरे आपके पास भी पड़ी थी।
अब फिर तीसरा झूठ बना कि हाँ आई थी लेकिन उस पर मंथन कुछ ऐसा हुआ नहीं। लोकेश बत्रा जी ने जब दिखाया कि चिट्ठी वित्त मंत्रालय भी आई है तो सरकार फिर एक नए झूठ पे आ गई कि हमसे बात हुई नहीं, हाँ ठीक है चिट्ठी आई थी पर हम आगे बढ़ चले। हम लोगों ने अपनी कहानी में दिखाया कि सिर्फ चिट्ठी ही नहीं आई थी, वित्त मंत्रालय ने कोशिश करी थी कि इलेक्शन कमीशन को एक सीक्रेट मीटिंग में बुला लें, किसी तरह कुछ कहलवा दें उनसे कि बोल दें कि हाँ हो गया, इन्होंने भी साफ कर दिया है। और एक्चुअली कभी इलेक्शन कमीशन ने हाँ मानी नहीं थी, वो शुरू से अभी तक आज तक इसके खिलाफ रहा है, जबकि सरकार बोलती है कि नहीं नहीं वो शुरू में कुछ आपत्ति थी उसके बाद ठीक हो गए।
सुप्रीम कोर्ट में हल्फनामा भी दायर किया था।
अब, अब उसके बाद कमाल की बात यह है कि कल Piyush Goyal साहब जो मंत्री हैं उन्होंने बयान दिया, किसी ने पत्रकार ने उनसे हिम्मत हो गई पूछने की तो पूछा कि इलेक्शन कमीशन ने आपत्ति जताई थी उसका क्या आपका क्या कहना है? मंत्री कहते हैं अब तो हमने इलेक्शन कमीशन बदल दिया है। तो मतलब क्योंकि इलेक्शन कमिश्नर्स को हमने बदल दिया है तो इनको लगता है कि अब हमने मैनेज कर लिया किसी तरीके से। अब बोला कि अब हम इलेक्शन कमिश्नर्स को बोलेंगे कि एक नई रिसर्च करके बताए कितनी अच्छी स्कीम है, जबकि कोर्ट में आज तक उनका एफिडेविट दायर है जहां पे लिखा है उन्होंने कि ये एकदम नहीं होना चाहिए।
आपकी रिपोर्ट में लिखा है कि हारी हुई लड़ाई इलेक्शन कमीशन और रिजर्व बैंक लड़ते हैं और उस समय वित्त मंत्री के तौर पर Arun Jaitley हैं जो कि हमेशा भाजपा की विरासती नेता कहे जाएंगे, अब भी कहे कहते हैं लोग, और और भी राजनीतिक दल होते हैं।
जी।
इन सारे की भूमिकाएं उस समय कैसे आप देखते हैं? उस समय
मुझे किसी एक व्यक्ति नेता पे कहने का मेरे ख्याल से इसमें तुक नहीं बनता। जितने कागज़ हमें दर्शाते हैं कि ये एकदम टॉप लेवल पे सरकार में उनकी मंशा साफ थी कि होना है, बाकी सब लोग सिर्फ करे जा रहे थे जो बोला जा रहा था उनको करके, चाहे वो Arun Jaitley हो, मुझे लगता है जितना हमें लगता है ये सिर्फ महसूस होता है कागज़ देख के कि किसी के पास कोई चॉइस नहीं थी कि हाँ या ना बोले। जब भी कोई ना गलती से बोल देता था अफसर एक बार, तो वो छः घंटे आठ घंटे एक दिन में वो फिर हाँ में बदल दिया जाता था, क्योंकि कई बार अफसरों ने बोला कि ये गलत हो रहा है, ऐसा नहीं होना चाहिए, शायद सोच लीजिए दोबारा, पर वो छः आठ घंटे में उसके ऊपर वाला कोई आला अफसर आके उसको बदल देता था। तो आखिर में जो ऊपर से आला कमांड से आता था वो हाँ में हो जाता था। उसका हमने प्रूफ भी दिखाया। एक कहानी जो तीसरी कहानी हमारी है उसमें हमने दिखाया कि चाहे जो भी आपत्तियां थी ईसी की या आरबीआई की, उसके बाद खैर उन्होंने रूल बना दिया और स्कीम चल पड़ी। अब कम से कम अपने रूल्स को तो मानना चाहिए था सरकार को, और कुछ नहीं तो। प्रधानमंत्री के दफ्तर से सीधा ऑर्डर आए कि ये रूल तोड़ के आप इलेक्शन बॉन्ड बेचिए स्टेट असेंबली इलेक्शन से पहले, जबकि ये सिर्फ पार्लियामेंट से पहले एक्स्ट्रा बेचे जा सकते हैं, क्योंकि उस समय कर्नाटका के इलेक्शन होने वाले थे जो हम सब जानते बड़े ज़रूरी थे, भाजपा के लिए भी कांग्रेस के लिए भी। तो ये दर्शाता है कि ना ही आपने, ऐसा भी मुमकिन हो सकता है कि आरबीआई ने कुछ सोचा, सरकार ने कुछ और कर दिया, ऐसी बातें पहले भी हुई हैं। पर जब आपने अपना ही लॉ तोड़ने की तैयारी कर ली और आपके हमारे देश के सबसे हाईएस्ट एग्जीक्यूटिव ऑफिस लॉ तोड़ने के लिए बोल रहा है सबको, तो इससे ज़्यादा खतरनाक मुझे कुछ नहीं लगता।
और इसी में आ, सबसे ज़रूरी बात आपने लॉ की तो बता दी, इसमें एक और बात होती है कि ये कहा गया कि ये पता नहीं चलेगा कि कौन खरीद रहा है और किस राजनीतिक दल को दिया जा रहा है, लेकिन स्टेट बैंक की जो आपने जानकारी दी अपने रिपोर्ट में, उससे ये जाहिर होता है कि ऐसा नहीं है। उसे थोड़ा बताएं आप।
तो सरकार ने जब पार्लियामेंट के सदन में ये रखा था तो दो बातें बोली थी कि हमारे पास लोग आते हैं, बोलते हैं हम कैसे पैसा दे दें, आपको देंगे तो दूसरा कभी सत्ता में आए तो वो हमके धमकाएगा। तो उन्होंने कहा कि एक तो पारदर्शिता नहीं होनी चाहिए, कुछ ऐसा रास्ता होना चाहिए किसी को पता ना चले हम किसको पैसा दे रहे हैं, डर लगता है। दूसरा सरकार ने बोला कि हम चाहते हैं कि चेक से पैसा आए, कैश से ना आए, ये दो कारण से मैं बॉन्ड बना रहा हूँ। और सरकार ने फिर पब्लिकली भी यही बोलने कहा कि ये बड़ा अच्छा है कि किसी को पता नहीं चल रहा तो बेझिझक लोग पैसा दे देंगे, गरीब भी देगा, बड़ा भी देगा, सेठ भी देगा, धन्ना सेठ भी देगा। तो उसके बाद क्विंट में एक पत्रकार हैं पूनम करके, उन्होंने कहानी करी, बहुत अच्छी कहानी थी, जहां उन्होंने दिखाया कि ये जो बॉन्ड होता है, बॉन्ड के ऊपर एक सीक्रेट नंबर होता है। उन्होंने वो नंबर आंख, साफ आंख से नहीं दिखता, अगर आप उसको यूवी लाइट में डाल के देखें तो नीचे नंबर लिखा था। तो उस, उस कहानी के अवज में उन्होंने एक सवाल पूछा कि ये नंबर किस लिए इस्तेमाल हो रहा है। एक और अखबार ने सरकार को इस पर सवाल भेज दिए कि ये नंबर किस लिए इस्तेमाल हो रहा है। सरकार ने जवाब दिया कि ये नंबर सिर्फ इसलिए है कि बॉन्ड फर्जी ना हो, आप चिंता ना करें, ना इससे कभी ये पता चला है कि कौन खरीद रहा है, किसको बेच रहा है या किसको दे रहा है, ना आगे कभी हो पाएगा। हमारे कागज़ जो हमने दिखाए अपनी चौथी कहानी में, वो दिखाते हैं कि ये नंबर का होने की ज़रूरत ही सिर्फ ये थी कि बैंक ने बहुत वाजिब होके बोला कि भाई अब ये पैसे का आना जाना हो रहा है, बैंक ट्रांजैक्शन के लिए ट्रेल तो होता ही है, और आप ही ने बोला है कि मान लो इसमें काला धन आ रहा है, कल आप छः महीने बाद उठ के बोले कि बताइए किसने खरीदा था, किसको दिया था, तो हम कैसे करेंगे अगर हम पूरा ट्रेल नहीं बना सकते, पूरा ढूंढ नहीं सकते कि किसने लिया और कहाँ फाइनली गया। तो बैंक ने कहा कि हमें तो सीक्रेट नंबर चाहिए इस पे, इसके बिना नहीं हो पाएगा। सरकार ने हाँ बोला, रिकॉर्ड पे है, सरकार ने बोला हाँ इसके बिना तो नहीं हो पाएगा, सही बोल रहा है State Bank Of India. और बहुत वाजिब चीज़ है, होना भी चाहिए। जैसे हर आप कोई भी सौ रुपये का नोट ले तो उस पर भी नंबर लिखा होता है कि ट्रेस कर ले कि भाई कहाँ गया, नकली है असली है, किसने किसको दे दिया। तो ये सच था। अब लॉ में लिखा हुआ है कि अगर कोई भी एनफोर्समेंट एजेंसी जैसे CBI, एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट चाहे तो एसबीआई से ही सारी डिटेल्स मांग सकती है। उसको सिर्फ एक काम करना पड़ेगा इसके लिए, उसको एक क्रिमिनल केस फाइल करना पड़ेगा किसी भी किस्म का। तो अब चाहे आप किसी अनोनिमस किसी के नाम पे बोल देंगे हमें पता नहीं किसी ने किया पर कुछ काला धन कुछ है चोरी, और एसबीआई के पास जाए और बोला दे दीजिए अब सारे रिकॉर्ड हम पे। और हमें पता है कि जब एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट CBI के पास सामान आता है तो सरकार के पास ही आता है।
इसमें यह भी था कि आपको बताना भी नहीं पड़ेगा एनफोर्समेंट एजेंसीज को, डोनर को या पॉलिटिकल पार्टी को कि हमने आपका खाता खोल डाला है, ज़रूरत भी नहीं है सब बताने की।
हाँ, हाँ।
तो चुपचाप उनको पता भी चल सकता है कि क्या किया है,
यानी कि सरकार को एक तरीके से ये पता होगा कि किसको पैसा जा रहा है
जिस दिन चाहे वो ढूंढ सकती है।
और वो आसानी से उस पर नियंत्रित कर सकती है, उस तरह से घुमा भी सकती है।
तो ये कमाल की चीज़ है कि आपको नहीं पता, ईसी को नहीं पता, सिटीजन को नहीं पता, किसी और पॉलिटिकल पार्टी को नहीं पता, हाँ। सिर्फ सरकार को पता है कि कौन किसको पैसा दे रहा है। तो अब अगर पुरानी बात पे जाएं जेटली साहब की और इसी सरकार की कि डर लगता है लोगों को पैसा देने से किसी और को, इस केस में क्लियरली डर लगेगा जो पावर में नहीं है उसको पैसा देने से। और इसका प्रूफ एक कम से कम कनेक्ट करें डॉट्स तो ये दिखता है कि हमारे पास अभी रिकॉर्ड पहला बार जब बॉन्ड्स बेचे गए उसका है दो हज़-, दो सौ बाईस करोड़ के बिके गए और उसमें से पिचासी परसेंट सिर्फ भाजपा को मिले।
आपकी जो अंतिम रिपोर्ट है उसमें क्या कहा गया है कि 10 करोड़ के बॉन्ड और जो कभी भी होने नहीं चाहिए थे वो कैसे किसी पार्टी को मिल गए, और वो भी नियम बदलने के बाद।
ये और भी अचरज भरी कहानी है। अगर याद हो आपको, मैं थोड़ी देर पहले बात कर रहे थे कि, अ, प्रधानमंत्री के दफ्तर के कहने पे कर्नाटका इलेक्शन से पहले खास करके बॉन्ड बिकवाए गए, जो कि इलीगल था, जो नहीं होना चाहिए था। उसी दौरान, उसी समय में, अ, कहानी हमारी दर्शाती है कि कुछ नेता, कोई नेता दिल्ली के एसबीआई ब्रांच में पहुंचा और बोला कि ये मैंने बॉन्ड मुझे मिल गया है, इसको जमा करो, मेरे को इसमें हमारे खाते में पैसा डाल दो। लेकिन तब तक बॉन्ड सिर्फ पंद्रह दिन के लिए होना चाहिए। और कल पीयूष साहब, Piyush Goyal साहब ने बोला भी कि हम बॉन्ड सिर्फ पंद्रह दिन का होता है, जिससे काला धन ना आ जाए, कुछ ना हो जाए, तो ये बॉन्ड पंद्रह दिन का होता है। पर उन्होंने बोला कि ऐसा है तो आप पंद्रह दिन बोलते हैं, हम पंद्रह वर्किंग डे बोलते हैं, तो सैटरडे संडे नहीं काउंट होगा, तो अभी भी वाजिब है, इसको आप लीजिए और हमें कैश डालिए हमारी पार्टी में। तो एसबीआई दिल्ली ने एसबीआई मुंबई हेडक्वार्टर्स फ़ोन किया चौबीस घंटे के अंदर। एसबीआई हेडक्वार्टर्स ने अपने चेयरमैन को बताया कि ये कुछ हो रहा है, कोई आ गया है नेता, नाम नहीं लेते, वो बोलते एक कोई नेता आ गया है जो ऐसा बोल रहा है। अब हम सोच सकते हैं किस नेता का, किस पार्टी का इतना जोर हो सकता है कि एसबीआई चेयरपर्सन इमीडिएटली हिला और उसने फटाफट चिट्ठी भेजी वित्त मंत्रालय, बोला कि किसी ने हम, कोई नेता आया है दिल्ली ब्रांच में, उसने ऐसा बोला है, तो क्या हम उसे करने दें जबकि इलीगल है। उसी समय शाम को साढ़े चार बजे, दिन में कभी दोपहर को चिट्ठी आई होगी, साढ़े चार बजे वित्त मंत्रालय वापस लिखता है, बोलता है हाँ वैसे तो ये इलीगल है, इस बार करने देते हैं, और वापस भेजता है एसबीआई हेडक्वार्टर्स को बॉम्बे में। एसबीआई हेडक्वार्टर्स फिर दिल्ली को बताता है और उस नेता के जिस भी पार्टी का था उसे पैसा मिल जाता है और बोलते हैं कि एक बार करने देते हैं, आगे से कभी नहीं होने देंगे। अब ये याद रखना चाहिए, एक बार ये ऐसा नहीं है कि यार गरीब आदमी इसको दस रुपये एक्स्ट्रा दे देते, वैसे नहीं देने चाहिए थे। ये लॉ में लिखा था कि नहीं होना चाहिए, वित्त मंत्रालय ने किया।
लेकिन हुआ।
अब ये भी यही दर्शाता है कि इस स्कीम को जैसे तोड़ना मोड़ना है सरकार कर सकती है, या सरकार या सत्ता में जो पार्टी है वो कर सकती है, तो बाकी पार्टियों को इससे नुकसान ही होगा। और भाजपा या कोई भी पार्टी सत्ता में हो उसको मुनाफा है कि जैसे इसको घुमाना है वैसे घुमा के ज़्यादा पैसे ले लो।
लेकिन फिर आम आदमी तो यही सवाल पूछेगा ना कि राजनीति पैसे से चलती है और पहले भी तो पैसा आता था, तो इस इलेक्टोरल बॉन्ड के माध्यम से जो पारदर्शिता की गई थी कि पारदर्शिता आएगी, तो इसमें क्या गलती है?
बिल्कुल।
सरकार ले रही है।
पहले क्या होता था ये समझना बहुत ज़रूरी है। पहले ये था कि अगर आप बीस हज़ार रुपये से ज़्यादा पैसे दे रहे हैं किसी पार्टी को, पार्टी को आपका नाम बताना पड़ेगा। बीस हज़ार से नीचे कैश में अगर आप देते हैं तो नाम नहीं बताना पड़ेगा। तो ये सच है कि बहुत पार्टियां काला धन भी लेती थी, सफ़ेद धन भी लेती थी, छोटा-छोटा रकम में लेती थी जिससे नाम ना आए किसी का, तो वो भी गलत था। उसमें आपको करना चाहिए था बिल्कुल कि ये ना हो। सरकार ने क्या किया, सरकार ने बहुत छाती ठोक के बोला कि हमने वो बीस हज़ार की लिमिट दो हज़ार की कर दी है। बहुत अच्छे किए। अपने लिए क्या किया, अपने लिए उन्होंने एक सीक्रेट रास्ता खोल दिया कि जो देना चाहे पैसे दे दे, जितना देना चाहे दे दे, चाहे बाहर विदेश से लाके दे दे, अपनी कंपनी खोखली है कुछ नहीं करती तो वो भी दे दे, और ये हम किसी को नहीं पता चलने देंगे कि कितना देंगे। तो बिल्कुल सही है आपका कहना कि पहले भी काला धन पॉलिटिक्स में आता था, उसको साफ करने की ज़रूरत थी, वो आपने नहीं किया। सिर्फ छोटी पार्टी जो अभी शुरू हुई है, जो सब बीस हज़ार पचास हज़ार ही ले सकती है, जिसको कोई धन्ना सेठ पैसा नहीं देगा क्योंकि पता ही नहीं अब इलेक्शन लड़ेगा कि नहीं, ये लड़ पाएंगे कि नहीं, उनकी तो आपने दुकान बंद करवाने की कोशिश कर दी। लेकिन जो सत्ताधारी पार्टी है, कोई भी बड़ी पार्टी है, उसके लिए आपने एक ऐसा रास्ता खोल दिया जो टनल इतनी चौड़ी है और इतनी अंधकार है कि किसी को नहीं पता कितना पैसा आ रहा है। इसकी दूसरी बात बहुत ज़रूरी है, हम डेमोक्रेसी में जब अपने नेता के बारे में सोचते हैं तो हम ये बोलते हैं कि हमने वोट नेता को इसलिए दिया क्योंकि वो हमारी मंशा के मुताबिक हमारे लिए काम करेगा। तो अगर आप, ठीक है, आपने किसी और को वोट दिया, मैंने किसी और को वोट दिया, पर मंशा तो यही होती है कि नेता हमारे लिए काम करेंगे, वो हमारे एक तरीके से नौकर हैं, वो हमारे मालिक नहीं है, हम उनको काम दे रहे हैं कि हमारे लिए काम करो। लेकिन अगर आपको पता ही ना चले कि मैंने तो एक वोट आपको दिया, वो आदमी आपके आके सौ करोड़ दे रहा है, तो आप मेरे लिए काम करोगे कि उसके लिए काम करोगे? तो ये आइडियली ऐसा होना चाहिए था कि कॉर्पोरेट्स पैसा ना दे, सिटीजन्स ही दें या सरकार स्टेट फंडेड जिसे बोलते हैं ऐसा कुछ प्रणाली बने। मान लीजिए अभी नहीं बन पा रही है, सभी सभी पार्टीज को थोड़ा इसमें डर लगता है कि अपने धंधे बंद हो जाएंगे। अब वो नहीं किया तो आप ये भी तो नहीं करेंगे कि कंपनी अंधाधुंध पैसा दे और किसी को पता न चले। कम से कम इतना तो करेंगे, ठीक है यार दे दो पैसा अगर देना पड़ रहा है, पर हमें पता तो चले कि इस मंत्री ने इस कंपनी से सौ करोड़ लिया है, तो जब भी वो अगला अपना कोई निर्णय लेगा हम भांप तो पाएंगे कि क्या उसके भले के लिए कर रहा है कि हमारे भले के लिए कर रहा है। ये तो बहुत ज़रूरी चीज़ है। कम से कम डेमोक्रेसी में ये नहीं होगा। और हम ये कहानियाँ कितनी सुनते हैं, जितने स्कैम आपने कवर किए होंगे, पत्रकारों ने लिखे हैं, वो यही तो हम बात करते हैं कि भाई वो इन्वेस्टमेंट करते हैं कंपनी वाले नेता में और फिर नेता रिटर्न देते हैं पाँच साल में, फिर वो साइकिल चलती रहती है कि पैसा डालिए इलेक्शन में, पाँच गुना पैसा निकालिए। तो आप कोल स्कैम, कितने किस्म के स्कैम यही तो हैं।
आपसे अंतिम सवाल ये होगा, चुनाव आयोग की आपत्तियां खारिज कर दी जाती हैं, रिजर्व बैंक की आपत्तियां खारिज कर दी जाती हैं, पॉलिटिकल पार्टी की आपत्तियां खारिज कर दी जाती हैं और बहुत आनन फानन में चुनावी बॉन्ड निकाल दिया जाता है। तो क्या ये नहीं कहा जाए कि सरकार ने अपने संप्रभुता का बहुत गलत तरीके से फायदा उठाया और एक तरह से ये चोरी की तरह है?
ये तो है ही सच, मतलब ये आपने एकदम सही शब्दों में बोला तो मैं दोबारा भी नहीं बोलना चाहूँगा। लेकिन इसका इस सरकार के होने और ना होने से आगे बहुत बड़ा एक चीज़ है कि हमने अपने लोकतंत्र में छेद कर दिया। एक तरीके से आपने एक ऐसा छेद खोल दिया है जिसको हो मुझे नहीं पता कि अगली बार कोई पार्टी और कोई सत्ता में आए तो वो भी बदलना चाहेगी कि नहीं। और इसमें हमारा होगा ये कि बाहरी ताकतें इसमें पैसा डाल के हमारे इलेक्शन को तोड़ मोड़ सकती हैं। कोई कॉरपोरेट जो अपना कुछ काम कराना चाहते हैं, मुनाफा कराना चाहते हैं, वो इस हमारे पॉलिटिक्स को तोड़ मोड़ सकते हैं। आपने डेमोक्रेसी की नींव में एक तरीके से सेंध कर दिया और वो सबसे खतरनाक है। चाहे अब वो ये पार्टी हो चाहे वो पार्टी हो, ये बदलना इसलिए ज़रूरी है क्योंकि वो डेमोक्रेसी पे अटैक है। चाहे वो भाजपा को मदद करे या कांग्रेस को बाद में कहीं मदद करे या किसी और पार्टी को रीजनल एरिया में कहीं स्टेट में फ़र्क पड़े, उससे मुझे कोई ताल्लुक नहीं है।
शुक्रिया इस पर बातचीत करने के लिए और आपको और कोमोडोर लोकेश बत्रा को बहुत बहुत शुक्रिया।
सबसे ज़्यादा उन्हीं को, उन्हीं की मेहनत है।
भ्रष्टाचार कहाँ से होता है, अगर इसको समझना है तो ये समझिए कि चुनावी चंदा कहाँ से आता है। शुक्रिया, आप देखते रहिए न्यूज़क्लिक।